मध्य प्रदेश के मंदसौर जिले के नारायणगढ़ गांव में हाल ही में एक घटना पूरे क्षेत्र को हिलाकर रख दिया है। इस घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो चुका है, जिसमें 48 वर्षीय हंसराज पटेल पाटीदार को नंगा करके पिटाई की जा रही है, जिसमें यह घटना 28 सितंबर की है और इसके बाद ये पूरे गांव में सनसनी फैल गई है। इस वीडियो के सामने आने के बाद लोगों के बीच गुस्से और सवालों की बाढ़ आ गई है। इस मामले में पुलिस ने तीन मुख्य मुख्य जो है आरोपियों मयंक, सौरभ और पवन पाटीदार के खिलाफ FIR दर्ज की है। हालांकि पुलिस द्वारा जिन धाराओं के तहत मामला दर्ज किया गया है वे साधारण है, जिससे यह सवाल उठता है कि क्या इस घटना के पीड़ित के साथ न्याय हो पाएगा या नहीं। घटना के पीछे का कारण विवादित है और एक और कुछ और लोगों का कहना है कि यह अवैध संबंधों के शक के कारण हुआ है, जबकि पुलिस अपनी प्रारंभिक जांच में इसे चुनावी रंजिश का मामला बता रही है। यह विरोधाभास पूरे मामले को और पेचीदा बना देता है। क्या यह चुनावी रंजिश थी या फिर निजी जीवन के मामले का यह मामला है? इस सवाल का जवाब अभी स्पष्ट नहीं हो पाया है। सोशल मीडिया पर इस घटना का वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है, जिससे कि पूरे जिले में नाराजगी और आक्रोश फैल गया है। यह वीडियो एक व्यक्ति की बेइज्जती और हिंसा का प्रतीक बन चुका है। ऐसे मामले सिर्फ पीड़ित को ही नहीं बल्कि समाज को भी झकझोर देते हैं। सवाल यह उठता है कि क्या कानून व्यवस्था इतनी कमजोर हो गई है कि लोग खुद से न्याय करने लगे हैं, या फिर वीडियो वायरल होने के बाद पुलिस हरकत में आई और तुरंत क्रॉस FIR दर्ज कर दी। इसके तहत हंसराज पटेल पाटीदार और जितेंद्र पाटीदार के खिलाफ भी मामले दर्ज किए गए हैं। इससे मामले में गंभीरता और बढ़ जाती है, जबकि यह सिर्फ एक तरफा घटना नहीं बल्कि दोनों पक्षों के बीच की रंजिश का नतीजा हो सकता है। पुलिस ने भारतीय दंड संहिता धारा दो सौ छियानवे, एक सौ पंद्रह दो, तीन सौ इक्यावन और तैतीस पांच के तहत मामला दर्ज किया है। इन धाराओं का उपयोग आमतौर पर हिंसा और सार्वजनिक शांति भंग करने के मामलों में देखा जा सकता है। अब यह देखना यह होगा कि पुलिस इस मामले में क्या कदम उठाती है और क्या सच्चाई सामने आती है या नहीं। घटना के कारणों को लेकर के दो प्रमुख बातें सामने आ रही हैं। कुछ लोगों का मानना है कि यह अवैध संबंध के शक की वजह से ये सारी चीजें हुई, जबकि पुलिस इसे चुनावी रंजिश का परिणाम बता रही है। मध्य प्रदेश के ग्रामीण क्षेत्रों में पंचायत चुनावों में रंजिशें और आपसी दुश्मनी अक्सर देखने को मिलती है, जिससे कई बार हिंसक घटनाएं हो जाती हैं। वहीं अवैध संबंधों की अफवाहें भी कई बार ऐसी घटनाओं का कारण बनती हैं। सवाल यह है कि क्या इस मामले में भी ऐसी ही अफवाहें हैं या फिर वास्तविकता छिपी हुई है।
या फिर सिर्फ राजनीतिक दुश्मनी का परिणाम है। इस घटना ने न केवल स्थानीय राजनीति में हलचल मचा दी है, बल्कि सामाजिक स्तर पर भी गंभीर सवाल खड़े कर दिए हैं। ऐसे मामलों में अक्सर पीड़ित को सार्वजनिक रूप से अपमानित किया गया है और यह समाज के नैतिक और कानूनी ता, ताने बाने को कमजोर कर रहा है। इस घटना के बाद पूरे क्षेत्र में पुलिस प्रशासन की भूमिका पर सवाल भी उठ रहे हैं। क्या पुलिस ने सही समय पर कार्यवाही की या हंसराज पटेल पाटीदार को न्याय मिल पाएगा, या फिर क्या यह अन्य विवादों की तरह धीरे-धीरे शांत हो जाएगा?
अट्ठाईस दिनांक 28 को नारायणगढ़ कस्बे के पाटीदार समाज के एक ही परिवार के दो अलग अलग पक्षों के बीच सुबह सुबह विवाद होने की रिपोर्ट थाने पर आई थी। दोनों पक्ष झगड़ा करके थाने पर आए थे, जिनकी रिपोर्ट पर से एक दूसरे के विरुद्ध अपराध पंजीबद्ध किया गया है। आपके द्वारा बताया गया है कि इसको उस घटना से संबंधित कोई वीडियो वायरल हो रहा है, जिसकी आगे जांच कराकर उसमें जो भी वैधानिक कार्रवाई होगी वो करेंगे।
मंदसौर जिले की यह घटना हमें यह सोचने पर मजबूर कर देती है कि क्या हमारी न्याय, न्याय, न्याय की जो व्यवस्था है इतनी मजबूत है कि ऐसे मामलों में सटीक और त्वरित न्याय दिला सके। हंसराज पटेल पाटीदार की पिटाई का वीडियो सोशल मीडिया पर जिस तरीके से वायरल हो रहा है, इस बात का संकेत है कि समाज में अब भी ऐसे लोग हैं जो कानून को अपने हाथों में लेने से हिचकिचाते नहीं हैं। अब यह देखना महत्वपूर्ण होगा कि पुलिस और न्यायालय इस मामले को किस दिशा में लेकर जाती है और क्या यह सिर्फ एक और घटना बनकर रह जाएगी या फिर हम इससे समाज में कोई बदलाव ला पाएंगे। समाज के लिए यह घटना एक चेतावनी, और अगर ऐसे मामलों पर ध्यान नहीं दिया गया तो ये भविष्य और भी गंभीर परिणाम सामने आ सकते हैं भविष्य में। उम्मीद है कि पुलिस और प्रशासन सही जांच कर सके तो दोषियों को सजा भी दिलवाएंगे और पीड़ित को न्याय भी मिलेगा। लेकिन अगर सही तरीके से जांच नहीं हुई तो इस पर क्या होगा, ये तो भगवान भरोसे ही रह गया। बहुत बहुत धन्यवाद, लगातार बने रहे तरंग 24 न्यूज के साथ। फिर मिलेंगे आपसे, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।